गेहूं की फसल की कटाई हो चुकी है उत्तर भारत में गेहूं रबी की सबसे प्रमुक फसलों में से एक है किसी ज़बाने में रबी की फसलों में काफे भी विश्ता देखी जाती थी इसमें दलहन और तिलहन की बहुत सारी फसले होती थी तरह तरह की डाले बोई जाती थी और तेल निकालने वाले जो फसले हैं वो भी तरह तरह की फसले बोई जाती थी इसके अलावा अन्य तरह के भी कई आनाज बोई जाते थे लेकिन हरित करांती यानि ग्रीन डिवलूशन के बाद एक तरह से बाकी फसलों की बुवाई में ब्यापक कमी आई और गेहू की फसल पर बहुत जादा जोर दिया गया इसका पर्ड़ाम यह हुआ कि गेहू की फसल जो की बहुत जादा पानी खाने वाली फसल है और अपेक्षा क्रित कम पोशक तक तो इसमें पाए जाते हैं, उसका बोलबाला हो गया, आज बाकी फसलों पर उतना ज़्यादा ध्यान ना के बराबर दिया जा रहा है, गेहूं पानी बहुत ज़्यादा लेता है और पोशन बहुत कम देता है, तो यह बहुत जरूरी है कि ह हम बाकी अपने पारंपरिक फसलों की तरफ की ध्यान दें और उनकी बुगाई फिर से सुरू करें, तो यह थी आमारी गेहूं पर ग्राउंड रिपोर्टिंग आपको कैसी लगी हमें बताएं